ट्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल कैसे हैं आप सब लोग तो कहते हैं ना कि लाइफ में हर एक की लाइफ में मतलब स्ट्रगल हैं तो मैं धोरे हूं अभी शिप्रा के टिफिन वगेरा तो हम जो देखने वाले हैं वो सोचते हैं कि हां शिप्रा नौकरी लग गई और सैट हो मैं हाउस वाइफ हूं तो मेरे स्ट्रगल है लाइफ में घर के काम का आज में तो शिप्रा के सर्विस में स्ट्रगल है सुबह उसे जाना पड़ता है पहले बस स्टेंड तक जाना पड़ता है फिर बस में बैठके आधे पर गंटे का उसका सफर है फिर शाम दिन भर उसके आफिस देख ऑफिस में उसका काम है उनिवर्स्टी में और उसके बाद पिर आने के बाद फिर वो ही सफर करके आती है और पिर बसस्टेंड आती है और फिर घर आती है तो है तो स्क्षरगल है jest है यह लोग भी फ्रेंट्स बेड़ बौलकेजे़ श़ंधर्सत यह है और इसके बाद मैंने चाय नास्ते के बर्तन में साब कर लिए हैं बहु अभी गई हो यह दिहर नें तो शाम का काम वही निप्ता देती है तो मेरे बस अभी मैं बना रही हूं खाना तो खाने में बना रही हूं पकोड़ी की सब्जी जिसकी रेसिपी मैंने आपको भदवा तो जब काम हमें ही सारा करना है तो इस काम को हस के क्यों ना करें चिड़ चिड़ाते हुए ना करें कोई भी काम जब हमें ही काम करना है तो बस उसे एंजोई करके करें जो भी काम करें उसको एंजोई करते हुए करें अगर आप खाना बना रही हैं तो खुशी खुशी बन से और मन से खाना नहीं बनेगा और इसलिए कभी आप ये ना सोचे फटा फट बना दूम बना सिरे नइ h जब तक बश्रता बर्तल में कोदें कονराइन के-समें नमक मिच्ची अथी जब आफ नहिकर नमक मिच्ची या स्थित भी situación यह सो छोडशेGGर्व आच्छ हैं में प्यूरी बना के डाल सकते हैं टामाटर प्यावलेस ह available अट्रैट मेकषी शब डाल के पर मैं सिंपल बनाती है इसको बहुत जंदी भी बन जाती है और जही डालों में तो सब कुसंद भी आती है मेरी यादत है कि मैं किचन से जुल्दी से बाहर नहीं निकलती हूं किचन में घुशूंगी तो मैं तीन-चार काम करके ही निकलती हूं तो फिर मेरे असबेंड ने कैरी ला रखी थी और कैरी का जो आपको सामने मसाला दिख रहा है वो मैंने बना के रखा है और या फिर मैं दही जमाऊंगी ऐसे कई काम मैं करती रहती हूं या कोई भी चीज अपसेट पड़ी है तो उसको सेट करती जाती हूं इस तरह से मेरे को किचन में चाहे मैं खाना 15 मिंट में बना लो लेकिन मैं निकलने में बहुत टाइम लगता है वापस निकलने ही सकती हूं क्योंकि मु प्रिसन या घातो ओन आने में वाला गयो घूर जाने में एद्मी गल्मी लगती है तो गल्मी मुझा जाना हो डानी है और बहुत दीन से सोच रहे हूं कि मुझा बढ़नां की कुछ खरी तो लना प्लमी कहता है चलो अनलाइन सहीं पर आइलि जिश से तो हम पोराने टैम मे किचन के सफाई करूंगी तो आप से जरूर शेयर करूंगी अभी गर में इतनी हैं कि गर्मी में कुछ काम होते हैं और कुछ नहीं होते हैं बस मूड भी होता है तो गर्मी लगती है और काम होते नहीं है तो जैसे तैसे डेली की सफाई करते हो कर देते हैं बाकी दीप सफाई मैं बाद में करूंगी इसकी तब आप से शेयर करूंगी तो अभी मेरी पकोडिया बन चुकी है और आज में हास से नहीं बनाई है चब मस्से बनाई है तो थोड़ी सी बड़ी बनी है पकोड़ी थोड़ा भूल भी पतला था इसलिए क्या है कि यह बड़ी बन गई है अचा पकोड़ी पहलो जी को बहुत पसंद थी शिप्रा बोलती है तो फिर मैं सबसे पहल ही इसकी सबजी बनाऊं है तो यहां पर फोटो लगी हुए जैसा कि आपको मालूम है तो यहां मैं एक बार चढ़ा दूंगे उनको तो एक कमेंट मेरे आया था कि आंटी आपकी साधिगी मुझे बहुत पसंद है तो मैं साथ की पूर्ण में ही आती हूं कैमरे में मैं के आना मुझे अच्छा नहीं लगता है जासे हम घर पर काम करते हैं तो आपनी घर की क्ष में ही काम का अर्व ना सजदस पैट रहे करने सब्साव हूं कमें मैं स баз जर्व की आए तो भिलुकल देल सक आपके सामने है जैसी मैं हुं में हम द दो आब समस्ख बहुत अच्छा पुछ त्वाना चले को नंकीन चावल बहुत पसंद है। सुबह्त मैंने चावल दाल बनाए थे। गmental बच गये हैं। मैंने ज़ादा बनाए थे। मेंने चावल बनाए थे। पुलक्ता लगते हैं। अचिण तवीचल थे लगते हैं। तो जी गरम हो गया है थोड़ी सी जी रही डाल डूली में से थोड़ी सी राई और हल्दी डाल के चाब डूली अधक बच्चा इसलिए उसको गरम मसाल अगेरा नहीं डालती हूं इसके रेसिपी में उसका थोड़ा मूह जलता है तो बस केवल नमक मिच्री ही डालूंगी मैं इसमें और वो ऐसे चावल बहुत पसंद करता है तो खाना तो मेरा बन चुका है थोड़ा सा चार डालना था उसमें मसाला डालना था तो डाल रेसिपी मैं आपको पहले ही बता चुकिए अचार की तो आज की ब्लॉग में इतना ही टिफिन वगेरा सब मैं रात को धुदेती हूं बहु होती तो वो धुदेती है नहीं तो मैं रात को धुके रख देती हूं सुबह धोने बहुत बुरे लगते हैं इसलिए पहले ही टिफिन सारे निकाल के और धुदेती हैं ठकी तो छिटि